Welcome to Eklavya स्नातक and I am Sachin. And आज की इस वीडियो में हम सभी EVS से जो आपकी unit 4 है उसका एक टॉपिक है Solid Waste Management, ये देखने वाले हैं। और ये इस वीडियो का part 3 है, यानी कि इससे पहले के दो पार्ट्स आ चुके हैं इस यूनिट के। अगर आपने बाकी की वीडियोस नहीं देखी तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना, आपको वहां पे प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा, वहां पे जाके आप सारी वीडियोस को देख सकते हैं। सो aec सब्जेक्ट है EVS, और अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो आप इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं एंड यूजर नेम आप सभी के सामने लिखा हुआ है। और अगर आपको EVS के नोट्स चाहिए PDF में तो आप हमारे Telegram Group को ज्वाइन कर लीजिए, Eklavya स्नातक वन सर्च मारकर आप हमारे Telegram Group को ज्वाइन कर सकते हैं। सिलेबस की बात करें तो यूनिट 1 2 कंप्लीट है, यूनिट 3 भी आपकी कंप्लीट हो चुकी है और unit 4 के अंदर आज हम Solid Waste Management का जो टॉपिक है वो करने वाले हैं। सो, चलिए फिर आगे बढ़ते हैं एंड आपको बता दूं सॉलिड वेस्ट के बारे में आज हम देखेंगे कि आखिर ये होता क्या है। सो सॉलिड वेस्ट हम कह सकते हैं कि जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है वैसे वैसे ही जो कूड़ा कचरा करकट होता है, जो वेस्ट होता है वो भी बढ़ता जा रहा है। ये जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है यही सॉलिड वेस्ट होता है, यानी कि जो लिक्विड और गैस को छोड़कर बाकी जितना भी वेस्ट होता है वो हमारा सॉलिड वेस्ट कहलाता है। और इसमें कुछ इसकी क्लासिफिकेशंस होती हैं, यानी कि municipal, industrial, agricultural, medical, mining waste, अलग-अलग तरीके का वेस्ट होता है। मैं आपको विद सोर्सेस बताऊंगा आगे कि सॉलिड वेस्ट ये जो होता है कूड़ा, ये आता कहां-कहां से है। सो वन बाय वन देखते हैं। सबसे पहले है वेस्ट फ्रॉम होम्स, हमारे घरों से जो वेस्ट आता है जो हम फेंक देते हैं, जैसे कि पॉलिथीन बैग्स होते हैं और खाली मेटल्स होते हैं, एल्यूमिनियम कैन होती है जो हम जिसमें कोल्ड ड्रिंक वगैरह पी के उसको फेंक देते हैं, स्क्रैप मेटल्स होते हैं, ग्लास बोटल्स, ठीक है, और शीशे की बोतल जिसे हम कहते हैं, और वेस्ट पेपर होता है हमारा, डायपर होते हैं, क्लोथ होते हैं, रैग्स होते हैं, यानी कि चीरा और ये मतलब जितने भी ये हमारे हम कह सकते हैं कि जो कपड़े होते हैं जो, और फूड वेस्ट जो हमारा खाने का जितना भी वेस्ट होता है, ये हमारा इसमें डोमेस्टिक वेस्ट में आता है। फिर आता है वेस्ट फ्रॉम शॉप्स, दुकानों से waste paper, packing material, can, bottle, polythene bag, peanut shells और एग शेल्स, टी लीव्स, ठीक है, ये सारी चीजें जो है कुछ कूड़ा करकट ऐसा है जो दुकानों से निकलता है। ओके, फिर उसके बाद आता है बायोमेडिकल वेस्ट। ये ऐसा वेस्ट होता है जो मेडिकल लाइन में ज़्यादा पाया जाता है। एनाटॉमिकल वेस्ट हो गया, पैथोलॉजिकल वेस्ट हो गया, इन्फेक्शियस वेस्ट हो गया, जैसे कि किसी को इंजेक्शन लगाया तो वो इन्फेक्टेड हो जाती है, फिर वो जो सुई होती है फिर उसको फेंक दिया जाता है, सिरिंज को तोड़ के फेंक दिया जाता है। और जितनी भी ये आपने देखा होगा, ये जो मेडिकल जितने भी, अ, जो चीज़ें यूज़ होती हैं उनको जब फेंक दिया जाता है तो वो भी सॉलिड वेस्ट में ही काउंट किया जाता है। फिर आता है कंस्ट्रक्शन या फिर डेमोलिशन वेस्ट, यानी कि जब किसी जगह पर कंस्ट्रक्शन वर्क चलता है तो वहाँ पे मलबा होता है, डेब्रिस होता है, रबल्स, वुड, कंक्रीट, ये सारी चीज़ें भी वेस्ट ही होती हैं।
और फिर आता है हॉर्टिकल्चर वेस्ट, यानी कि जो स्लॉटर हाउसेज होते हैं जहाँ पे जानवरों को काटा जाता है और मतलब उनमें से भी बहुत सारा वेस्ट होता है जो फेंक दिया जाता है। वेजिटेबल्स के भी कुछ पार्ट्स होते हैं, रेसिड्यूज होते हैं, रिमेन्स कुछ होते हैं एनिमल्स के जब उनको काट दिया जाता है। सो ये अलग-अलग सोर्सेज थे जहाँ से हमारा सॉलिड वेस्ट आता है। अब मैं आपको अगर बताऊं कि जो अर्बन सॉलिड वेस्ट मटेरियल होता है उसको डिग्रेड किया जाता है माइक्रो ऑर्गेनिज्म से, जिनको हम कहते हैं कि बायोडिग्रेडेबल वेस्ट। ऐसा वेस्ट, ऐसा कूड़ा जिसको माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं वो डिग्रेड कर देते हैं, उस कूड़े को बायोडिग्रेडेबल वेस्ट कहा जाता है। इसका एग्जाम्पल है हमारा वेजिटेबल वेस्ट। इसको जो बायो, जो हम कह सकते हैं कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो खाकर ख़त्म कर देते हैं। स्टेल फूड भी ख़त्म हो जाता है, टी लीव्स भी ख़त्म हो जाती हैं, एग शेल्स भी ख़त्म हो जाते हैं, पीनट शेल्स भी ख़त्म हो जाते हैं, सूखी पत्तियां भी ख़त्म हो जाती हैं। कुछ ऐसे वेस्ट होता है, कुछ ऐसा कूड़ा करकट होता है जिसको माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, छोटे-छोटे जो बैक्टीरियाज होते हैं वो नहीं खा पाते, नहीं खत्म कर पाते उसे, जिसको हम कहते हैं नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट, यानी कि ऐसा वेस्ट जिसको माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो है वो डिग्रेड नहीं कर सकते। For example polythene bags, scrap metal, glass bottles, cans, plastic, ये सारी चीजें ऐसी हैं जो नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट की कैटेगरी में आता है। अब है वेस्ट मैनेजमेंट। ये पांच आर का एक प्रिंसिपल होता है, कहीं कहीं पर थ्री आर का भी आपको पढ़ाया जाता है, मैं आपको पांच आर का पढ़ाऊंगा। सो ये इसमें आर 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 से कुछ मतलब कुछ वर्ड्स होते हैं, जैसे कि सबसे पहले आता है रिड्यूस। हमें वेस्ट को कम से कम करना है, ठीक है। और हम क्या कर सकते हैं कि भाई हम सिंगल, आप यहाँ पे कह सकते हो कि भाई अवॉइडिंग डिस्पोजेबल और सिंगल यूज प्लास्टिक आइटम्स, यानी कि जो सिंगल यूज करके हम प्लास्टिक को फेंक देते हैं, जो ग्लास होते हैं। इसके अलावा हमें जूट का बैग ज़्यादा यूज़ करना चाहिए, ठीक है, कपड़े का बैग यूज़ करना चाहिए, ना कि हम एक बारी पन्नी लेके आते हैं, सामान लेके आते हैं, उस पन्नी को फेंक देते हैं। और आपको पता ही है वो पन्नी क्या है, नॉन बायोडिग्रेडेबल है, वो प्लास्टिक है, वो पड़ी रहेगी। और हम पेपर वर्क को कम से कम करें, यानी कि जो काम हमारा ऑनलाइन हो सकता है, ईमेल, ई बिल्स, जितनी चीज़ें हो सकती है ऑनलाइन वो ऑनलाइन करो, पेपर को कम से कम यूज़ करो। फिर आता है रीयूज़। हमें अपनी हैबिट बनानी चाहिए, हम अपनी चीज़ों को रीयूज़ करें, हम उसको डोनेट कर सकते हैं, अपनी किताबों को, कपड़ों को, इलेक्ट्रॉनिक्स को। हम बहुत सारी संस्थाओं से, ऑर्गेनाइजेशन से बात कर सकते हैं, जो लोग नीडफुल हैं, जिनको चाहिए भाई वो चीज़ उन तक पहुंच जाएगी, क्यों फेंकना इधर उधर। रिसाइकल, आप रिसाइकल कर सकते हो, ठीक है।
होता क्या है, segregation of waste is paramount for recycling of waste, यानी कि अलग-अलग किया जाता है जो, और उसके बाद होता क्या है कि मतलब इसको रिसाइकल किया जाता है, जो कूड़ा करकट होता है उसी से फिर रिसाइकल करके एक न्यू प्रोडक्ट बनाया जाता है जिसको बहुत अच्छे से फिर यूज भी किया जाता है। फिर आता है रिकवर। रिकवरी का मेथड क्या होता है कि यहाँ पे ये लिखा हुआ है कि recovery is one of the methods where more resources are required, जैसे कि मैकेनिकल और technical to convert and reprocess the waste into energy. जो कूड़े करकट को एनर्जी के अंदर को मतलब कूड़े करकट को एनर्जी में बदला जाता है, यानी कि एनर्जी जो है वो हीट की फॉर्म में बनाई जा सकती है, ठीक है, और इसके अलावा can be converted into other forms, जैसी और रिक्वायरमेंट हो वैसी भी एनर्जी बन सकती है। सो ये भी होता है कि कूड़े करकट से आप ये काम भी कर सकते हैं। फिर होता है रिफ्यूज। रिफ्यूज के अंदर है, रिफ्यूज के अंदर आपका आता है कि it is considered as a last resort to get rid of the waste generated and is dumped accordingly in landfills and dump sites. यानी कि आपको कुछ भी ना उसको रीयूज करना है ना कुछ और करना है, बस उसको सही से रिफ्यूज करना है। आप उसको गड्ढे में डालें, लैंडफिल्स बने होते हैं जहाँ पे कूड़े के पहाड़ बनते हैं पूरे, और ये वेस्ट जो होता है पूरे शहरों से इकट्ठा किया जाता है, लंबे समय तक पड़ा रहता है शहरों में। फिर ये जो लैंडफिल साइट्स होती हैं ये एक तरीके से हम इंसानों के लिए बहुत ज़्यादा दिक्कत की बात दे रही हैं, क्योंकि लैंडफिल साइट्स की वजह से कुछ एनिमल्स के जो एरियाज होते हैं जहाँ पे वो रहते हैं वहाँ पे उनको छोड़ छोड़ कर जाना पड़ रहा है। लैंडफिल्स में इतना कूड़ा करकट होता है कि बदबू बहुत आती है, ठीक है, पानी बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेड हो जाता है, और जो वेस्ट को जलाया जाता है तो उससे एयर पॉल्यूशन बहुत हो जाता है। सो ये कुछ बातें आती हैं। लैंडफिल क्या होता है, देखिए ये फोटो में जो आपको दिख रहा है यही लैंडफिल है। इस प्रोसेस में क्या होता है, जो वेस्ट होता है जिसको दोबारा रीयूज या रिसाइकल नहीं किया जा सकता उसको सेपरेट करके और उसको ऐसे एरिया में जाकर डाल दिया जाता है, ठीक है, जो बहुत दूर हो सिटी से। होता क्या है कि एक लेयर सॉइल की फिर डाली जाती है गार्बेज के ऊपर, ये गार्बेज है, फिर लेयर, फिर गार्बेज है, फिर लेयर, ऐसे ही ये पूरा पहाड़ सा बन जाता है। सो इस प्रोसेस में क्या होता है कि इस एरिया को अनफिट डिक्लेयर कर दिया जाता है, यहाँ पे कोई कंस्ट्रक्शन नहीं हो सकता 20 सालों तक जहाँ पे लैंडफिल होता है, पर यहाँ पे आप प्लेग्राउंड या पार्क बना सकते हैं इसके ऊपर। फिर आता है इंसाइनरेशन। इंसाइनरेशन में क्या होता है कि भाई गार्बेज वगैरह जो भी होता है उसको जला दिया जाता है, और जो इसमें गैसेस निकलती हैं वो टॉक्सिक हो सकती हैं, पर उनको ट्रीट कर दिया जाता है रिलीज होने से पहले ही। ये प्रोसेस जो है वेस्ट के वॉल्यूम को कम कर देता है 90% तक, तो वेस्ट थोड़ा हल्का भी हो जाता है। और माना जाता है कि ये सबसे हाइजीनिक मेथड है वेस्ट के डिस्पोजल का, कि भाई उसको जला दो। सो कुछ केसेस में ये जो हीट जनरेट होती है इसको इलेक्ट्रिसिटी के लिए भी यूज़ किया जाता है।
फिर आता है कंपोस्टिंग। सो जितना भी ऑर्गेनिक मटेरियल होता है, ठीक है, वो डिकम्पोज हो जाता है टाइम के साथ साथ। फूड स्क्रैप, यार्ड वेस्ट, ये बहुत सारे ऐसी चीजें हैं जो टाइम के साथ अपने आप डिकम्पोज हो जाती हैं। होता क्या है, make up for one of the major organic waste we throw every day. So the process of composting starts with these organic waste, ठीक है, जो हम, अ, मिट्टी के अंदर दबा देते हैं, ठीक है, ये जितना भी हमारा ऑर्गेनिक मैटर होता है ये टाइम टू टाइम जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो उसको डिग्रेड कर देते हैं। सो ये ही हमारा बायोडिग्रेडेबल भी वेस्ट कहलाता है, जो मैंने आपको पीछे पढ़ाया था। जो बैक्टीरियाज और फंगी होते हैं वो उसको डिग्रेड कर देते हैं, मिट्टी के अंदर ही मिला देते हैं। सो ये हमारा कुछ टॉपिक था जो हमने देख लिया है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दें, कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएं वीडियो कैसी लगी। जय हिंद, जय भारत, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी दोस्तों का।